हाँ तो जी, ये है मेरे पास iQOO Neo 7 इसके अंदर फाइनली यार android 14 की अपडेट Funtouch OS 14 के ऊपर बेस्ड वाली आ चुकी है फिलहाल के लिए बीटा वर्जन पे। पिछले कुछ दिनों से यूज कर रहा हूँ, क्या नया आया है आप लोग की भाई इतनी ज्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी, हर वीडियो में आप लोग ने कमेंट करा तो मैंने सोचा चलो एक एक चीज छानबीन करते हैं, उसके बाद आपको फुल टू एकदम डिटेल वीडियो में बताते हैं कि क्या क्या चीज अभी फिलहाल आपको इसके अंदर नहीं मिल रही है। तो बिना टाइम गवाए कुर्सी की पेटी बांध लो और फटाफट आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। सबसे पहले देख लो Funtouch OS 14 मिलेगा, android 14 के ऊपर ये बेस्ड मिल जाता है, iQOO Neo 7 Pro में है और जैसे कि मैंने बताया बीटा अपडेट फिलहाल मिलती है। तो एक चीज पहले ही आपको वार्निंग दे दूं, अगर इसको आप करना चाहते हो कर सकते हो, लेकिन हाँ कुछ इशू बग्स वगैरह आपको जरूर से फेस होने को मिल सकते हैं क्योंकि ये अभी स्टेबल सॉफ्टवेयर नहीं है। तो अगर आप स्टेबिलिटी चाहते हो तो जिसमें हो उसी में रहो, अगर आप थोड़ा एक्सपीरियंस करना चाहते हो तो इधर फटक के आ सकते हो। सबसे पहले चेंजेस वगैरह की बात कर लेते हैं और जो सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण चेंज था ना वो यहाँ पे फाइनली कर दिया है। यानी नोटिफिकेशन पैनल अगर आप अब देखोगे तो चेंज होके आ गया है और दिखने में काफी बेटर लग रहा है। मतलब यहाँ पे आप देखो ऊपर वाईफाई का आइकन है, नीचे आपको साइड में मिल जाएगा मोबाइल डेटा का है। बाकी आप और एक्सपेंड करोगे तो नीचे तक यहाँ पे मेनू आ जाता है। थोड़ा सा रिवैम्प करा गया है, दिखने में और भी बेटर हो गया है। मतलब Funtouch OS के साथ लोगों की सबसे बड़ी कंप्लेन मेरे हिसाब से यही थी कि नोटिफिकेशन पैनल बड़ा पुराना सा लगता है, तो उधर इन्होंने अब थोड़ा सा मैजिक चलाया है, थोड़ा सा नया करा है। गूगल वाला वो जो पूरा कलर वाली ट्यूनिंग है वो भी इसके अंदर डाल दी है, थोड़ा सा मिनिमल मिनिमलिस्टिक वाला डिजाइन भी इसके अंदर डाल दिया है। ब्राइटनेस स्लाइडर भी देखोगे थोड़ा सा चौड़ा हो गया है, दिखने में अच्छा लग रहा है। विजेट्स वगैरह के भी आइकन आपको यहाँ पे अच्छे से मिल जाएंगे, क्लॉक वगैरह भी आपको यहाँ पे व्यू हो जाती है। बाकी आप नोटिफिकेशन वगैरह भी यहाँ पे आप देखोगे तो इस तरीके से नॉर्मली आपको मिल जाते हैं। तो इधर भी थोड़े बहुत चेंजेस के साथ आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा, जो कि दिखने में बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है। लेकिन मुझे लगता है थोड़ा और चेंज करके थोड़ा और ना वन हैंड यूजर्स वाला बना सकते हैं, जैसे कलर ओएस या हाइपर ओएस टाइप वाला थोड़ा और I think हो सकता है। बाकी आपको कैसा लग रहा है जरूर से आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। जा रहे हो बताने ना तो यार वो लाइक वाला बटन भी होगा साइड में, उसको भी जरूर से दबा देना। और सब्सक्राइब वाला बटन नहीं दबाते हो आप लोग यार, उसको भी दबा देना यार, दिल को बड़ा सुकून मिलता है अगर आप दबा देते हो। और दूसरी और भी अच्छी चीज हुई है इसके अंदर कि यार जो एनिमेशन वगैरह थे, मतलब देखो ऐप ओपन करो, ऐप क्लोज करो, आ, कोई टास्क करो, जो अगर आप रिसेंट से एकदम डायरेक्ट ऐप से रिसेंट मेनू में जा रहे हो उधर जाओ, तो जो एनिमेशन निकल के आता था अब वो बहुत ही ज़्यादा स्मूदर हो गया है, बहुत ही फ्लुएंट फील हो रहा है, जो कि यार Funtouch OS 13 में नहीं था, 14 में उसको बहुत ही तगड़े तरीके से इंप्रूव किया हुआ है। यहाँ पे आप देखोगे ऐप ओपनिंग, क्लोजिंग या ऊपर से नीचे ड्रॉप डाउन में जाना, सेटिंग मेनू में जाना, इस हर जगह पे यार जो एनिमेशन इन्होंने डाला है बहुत ही स्मूदर, बहुत ही बेटर अब फिलहाल डाल दिया है। अब पूरा फील देता है कि आप एक फ्लैगशिप टाइप वाला थोड़ा सा फोन चला रहे हो जो कि गेमिंग के लिए थोड़ा सा बना है, अच्छा पावरफुल फोन चला रहे हो, वो वाली फील आपको इसके अंदर अब फिलहाल के लिए एनिमेशन के साथ तो मैं कहूंगा यहाँ पे मिल जाएगी। बाकी थोड़े बहुत विजेट्स वगैरह में भी चेंजेस आए हैं, वेदर के भी एक दो नए विजेट्स इसके अंदर ऐड हुए हैं, लेकिन उसी के साथ साथ आपको जो अब साइड बार है उसमें भी थोड़ा सा ऑप्शन अपडेटेड मिला है। अब हर जगह आपको साइड बार हर एप्लीकेशन के अंदर मिल जाएगा जिसको आप एक्सेस कर सकते हो। बहुत सारे ऐप्स को आप यहाँ पे एक्सेस कर सकते हो।
इवन जो इनकी मिनी विंडो है, यानी आप पिप मोड के अंदर बहुत सारे एप्लीकेशन को चला सकते हो, तो उसका भी और बेटर सपोर्ट आया है। उसके अंदर भी देखोगे एनिमेशन है, जो फ्लुएंसी है वो भी बहुत ज़्यादा इंप्रूव करके इन्होंने इसके अंदर दी है। तो इधर भी यार थोड़ा सा फीचर आपको ऐड होता हुआ मिलेगा। लेकिन जो और भी अच्छा इन्होंने ऐड करा है वो है इनका यार गैलरी। गैलरी एप्लीकेशन के अंदर आप जाओगे तो फाइनली फोटोज वगैरह को अगर आप एडिट करते हो तो वहाँ पे उसका रेजोल्यूशन चेंज कर सकते हो, हाई क्वालिटी में रखना है, लो क्वालिटी में रखना है, वो चेंज कर सकते हो। कुछ फिल्टर्स वगैरह भी ऐड हुए हैं। लेकिन जैसे कि आजकल यार शॉर्ट प्लेटफॉर्म की वीडियोस वगैरह काफ़ी चलने लगी है, तो इधर आप वीडियो को भी एडिट कर सकते हो अपने हिसाब से। वीडियो के अंदर आप म्यूजिक वगैरह को भी ऐड कर सकते हो, कट कर सकते हो। एडिटिंग के लिए यार गैलरी ऐप के अंदर ही सारी चीज़ें इन्होंने दे दी, तो अलग से आपको यार कुछ करने की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी नहीं, तो वो भी इन्होंने इंप्रूव करके यहाँ पे अपने गैलरी एप्लीकेशन के अंदर यहाँ पे आपको दिया है। इवन कैमरा यूआई भी थोड़ी सी फ्लुएंट हुई है, थोड़ी से हल्के फुल्के एकदम टाइनी टीनी वेट वाले चेंजेस के साथ आपको वहाँ पे मिल जाएगी। इवन लॉक स्क्रीन के अंदर भी आपको चेंज मिलेगा। आप जो क्लॉक है उसको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। तीन प्रीसेट्स वगैरह आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। टेक्स्ट वगैरह को आप चेंज कर सकते हो, फॉन्ट का स्टाइल, कलर वगैरह को चेंज करना चाहो कर सकते हो। दिखने में काफ़ी बेहतरीन लगता है। लेकिन हाँ, ये डायनेमिक नहीं है, मतलब ये फोटो लगाई फोटो के पीछे चला गया, चाहे वो हाइपर ओएस हो चाहे आईओएस जैसा हो, वैसा वो लाइव या डायनेमिक नहीं है। नॉर्मल इस तरीके का आपको मिलेगा, दिखने में अच्छा लगता है। नॉर्मल वॉलपेपर अगर आप लॉक स्क्रीन में लगाते हो तो उधर अच्छे तरीके से आ जाता है, कस्टमाइज अपने हिसाब से कर पाओगे, तो उधर भी थोड़ा बेहतरीन आपको लॉक स्क्रीन के अंदर मिल जाएगा। इवन जो बैटरी बार है उसको भी आप थोड़ा बहुत कस्टमाइज कर सकते हो, तो वहां पे भी चिंटू मिंटू सा टाइनी सा आपको चेंज मिल जाएगा। जो आइकन्स वगैरह भी देखोगे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा मिनिमल चेंज हुआ है, कलर्स वगैरह में हल्के से थोड़ा अपग्रेड करा गया है, तो दिखने में थोड़े से बेटर लग रहे हैं। इवन सेटिंग मेनू वगैरह के अंदर भी यार जो सेटिंग यूआई है उसको थोड़ा बहुत इन्होंने रिवैम्प किया है। हर ऑप्शन यहाँ पे थोड़ा और बेटर लग रहा है दिखने में। लगता है कि फॉन्ट वगैरह में थोड़ा सा ब्राइटनेस या कॉन्ट्रास्ट वगैरह में चेंज किया है, मतलब दिखने में एक्चुअली अच्छा आपको रिवैम्प एकदम नया सा फील देगा, उस टाइप का आपको यहाँ पे मिल जाता है। इवन अब आप ऐप के अंदर जो वॉल्यूम वगैरह को कंट्रोल करना है पर्टिकुलर ऐप का, उसको भी कर सकते हो, तो उधर भी ऑप्शन एक ऐड करा गया है। बाकी एओडी वगैरह में भी एक दो चीज़ें आपको वहाँ पे ऐड मिल जाएगी। इवन जो बैटरी पेज है उसको भी थोड़ा सा अपग्रेड करा गया है, तो उधर आप बैटरी वगैरह में पूरी जो स्टेट है और डिटेल तरीके से अच्छे तरीके से आप देख पाओगे, तो वहां पे भी छोटे मोटे टाइनी बिट वाले चेंजेस आपको मिल जाएंगे। अब देखो ये iQOO Neo 7 Pro का रिव्यू बिल्कुल नहीं है, ये Funtouch OS 14 का यहाँ पे रिव्यू था और ये कुछ चेंजेस के साथ निकल के आता है। अब जो मेजर मेजर चीज़ें थी वो तो इन्होंने फाइनली दे दी है कि आपको रिवैम्प करके एनिमेशन बेटर कर दिए हैं, नोटिफिकेशन पैनल बेटर कर दिए हैं ताकि आपको दिखने में अच्छा लगे, फ्लुएंट लगे, चलने में भी आपको कोई दिक्कत ना आए। लेकिन हाँ, अगर आप iQOO Neo 7 Pro पूछो कि अपडेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो मैं अभी आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। आइडल ड्रेन, बैटरी ड्रेन थोड़ा ज़्यादा ही इसके अंदर हो गया है एंड हाँ, कुछ कुछ जगह पे मुझे हैंग होता हुआ भी मिला है। तो android 13 अभी फिलहाल बहुत ज़्यादा स्मूदर है, जैसे कि मैंने बताया ये बीटा अपडेट है, तो अपने रिस्क पे करिएगा। मैं उतना ज़्यादा अभी आपको फिलहाल रिकमेंड नहीं करूंगा। कुछ दिनों में जब स्टेबल आ जाए तब आप कर लेना, तो ज़्यादा बेटर, ज़्यादा स्मूदर और भी ज़्यादा अच्छी आपको निकल के आ जाएगी। तो ये कुछ चेंजेस के साथ iQOO Neo 7 Pro के अंदर आपको Funtouch OS 14 Android 14 based मिल जाती है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर से कर देना, अगर नहीं किया है अभी तक सब्सक्राइब तो वो भी यार कर देना। Take care, bye bye.